जिस फोन का आपको पिछले एक महिने से भी जादा से इंतजार था वो आ गया है Realme 2 Pro जी हाँ Realme 2 आज जो है वो लाँच कर दिया और कीमत जो है वो बहुत ही जानदा शानदा जबरदस्त है और छपपरपाड है यहाँ पर बड़े बड़े ब्रैंड्स को हिला देने वाली है Realme 2 Pro आपको मिलता है कितने का 13,990 रुपे का 4GB और 14GB वाला वर्जन 15,990 वाला मिलता है आपको कौन सा 6GB और 14GB और 17,990 मिलता है आपको 8GB और 128GB का मेमरी कॉम्बिनेशन तो फड़ा फड़ से देख लेते हैं इसके बॉक्स में क्या कुछ दिया गया है नमस्कार शर्माई टेक्निकल में आपका बहुत बहुत स्वागत है Realme 2 Pro एक वास्तो में सक्सेसर आज निकल के आ गया है डबा तो हम खोल के दिखाती हैं लेकिन उससे पहले आपको बता देते हैं कि अगर आप यह वाला फोन आप क्रेट कार्ड से लेना चाहते हैं क्योंकि जो प्राइस है वो 14, 16 और 18 तक जा रहे है तो आप इस एप्लिकेशन से ले सकते हैं अगर आप इस स्मार्टफोन को लेने की सोच रहे हैं तो आप जाएं यहाँ पर बैंक बजार के उपर यहाँ पर आपको काफी सारी चीज़े मिलेंगी सारा काम यहाँ एप्लिकेशन में ही हो जाता है लिंक दिया गया वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप जाकर जुरू से बैंक बजार एप को इंस्टॉल कीजिए और इस विउदा का लाव उठाईए बॉक्स की पैंक कुछ तरह से यहाँ पर मिलती है लिखा गया है Stay Real, Stay Connected और इसके अंदर देख लेते हैं क्या कुछ दिया गया है एक आपको जो है वो कवर मिल जाता है कुछ यहाँ पर जो है वो गाइड दी गई है Realme Quick Start Guide है और Safety Information है और यह जो है वो कवर है और कवर की जो क्वालिटी है वो काफी अच्छी है और Dual Camera आपको यहाँ पर दिखी रहा है अब चलते हैं आपर Main Phone की तरफ तो यह है आपका Main Phone Blue Color वाला थोड़ी देर और वेट कराते हैं आपको उसके बाद देखते हैं यहाँ पर क्या मिलता है यहाँ पर मिल जाता है आपको एक Charger और Charger की जो रेटिंग है वो 5V 2A के उपर है नॉर्मल Charger है 10W वाला और यहाँ पर आपको जो है वो Micro USB से USB वाली AQ मिल चाती है जी हाँ Micro USB दीखे ही है इसके अंदर चलते हैं अब चलते हैं फोन के उपर फोन जो Main Highlight है वो यहाँ पर इसका जो है वो design है और इसको बाहर निकाल लेते हैं slide करके वही जो है वो better रहेगा निकालना यह देखिए तो यह है water drop notch के साथ में आपको मिलता है Realme 2 Pro start कर लेते हैं इसको physical overview की बात करें तो उसे वहले आपको बतायते हैं इसकी जो screen है वो आपको यहाँ पर 6.3 inches की मिलती है जी हाँ 6.3 inches की full HD plus वाली screen दी गई है screen का जो ratio है यानि की screen जितनी है वो 90.8 90.8 इसका जो है वो screen to body ratio है यहाँ पर physical यहाँ पर आपको दिखाते हैं तो यहाँ पर आपको जो है वो design मिल जाता है dual camera है 16 plus 2 यहाँ पर LED flash है fingerprint scanner भी आपको दिया गया है काफे requirement थी realme की branding है और नीचे की तरफ आपको यहाँ पर speaker port मिल जाता है speaker port है microSD port primary mic और यहाँ पर 3.5 jack भी दिया गया है SIM ejector pin भी जहाँ निकाल लेते हैं SIM ejector pin भी आपको इसमें जो है वो मिलती है जनरली ऐसे दिखती नहीं है तो देख लेते हैं कि card slot किस तरह से आपको मिलता है इसमें आपको जो है वो dual nano plus SD card का option दिया गया है फटा फट्स इसको मैं setup कर लेता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ इसके अंदर आपको snapdragon का 660 AIE जी हाँ AIE वाला जो है वो मिल जाता है और जो इसकी RAM है वो यहाँ पर एक killer highlight है आपको जो है 8GB तक की RAM option जो है वो मिल जाता है इसके अंदर जो की pricing के हिसाब से यहाँ पर काफी बढ़िया यहाँ पर मिलता है Color basis में आपको मिल जाती है 5.2 वाली setting में चलते हैं यहाँ पर फटा फट से और आपको दिखाते हैं about phone में जाकर के तो जी हाँ आपको 8GB वाला phone जो है यह मिल रहा है जहां से अगर आप देखिए close up लेकर के 8GB की RAM इसमें जो है वो दी गई है जो की इस price में अब तक का सबसे killer device बन जाता है 8.1 है इसके अंदर snapdragon का 660 दिया गया है और internal memory की बात करते हैं तो 128GB जिसमें आपको 103 अवेलेबल मिल जाती है तो यह कहानी है यहाँ पर इसकी और थोड़ा और इसको मैं यूज करता हूँ फटा फट से सब को setup करता हूँ और फिर आपको दिखाते हैं सबसे बात करते हैं तो यहाँ पर आपको selfie picture दिखाई जा रही है जो की 16MP camera से ली गई है और इसकी जो है normal mode में ली गई है second photo यहाँ पर इसके AI beautification mode में ली गई है तो आप देख सकते हैं photos के अंदर जो काफी जादा आपको exposure मिलता है photo थोड़ी से unnatural लगती है back में बात करते हैं तो यह जो है वो इसके selfie portrait से ली गई है edge detection यहाँ पर अच्छा है लेकिन realme और oppo के phones में जो face के ओपर बहुत जादा ही makeup या beautification अप्लाई हो जाता है यह वाली photo जो है आप देख से हैं अगर आप देखें पत्तों के ऊपर या फिर पीछे अगर आप wall पे देखें zoom करके वे तो detailing काफी बढ़िया मिल जाती है तूसरी बारी photo जो है वो HDR में ली गई है तो भी आप देख से हैं dynamic range किस तरह से हैं आपर मिलती है और यह वाला जो पिक्चर है वो close up shot ली गई है तो आप देखेंगे पत्ते के ऊपर white spots हैं वो भी आपको detailing मिल जाती है ती वाले photo जो है वो इसके normal bookie mode में ली गई है उसके बाद में ब्लाक और वाइट में ली गई है और यह जो है वो इसकी fill light के लाइट तो colors यहाँ पर जो है वो थोड़े से ओर sharp मिल जाते हैं कुछ और sample आप यहाँ पर देख सकते हैं lock के उपर और indoor में बी कुछ sample ली गई है तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से मिलते हैं इंडोर के अंदर भी जो quality है वो काफी अची है सिर्फ एक tube light की रॉष्णी के अंदर वीडियो quality की बात करें तो यहाँ पर आपको फूल HD plus की screen मिलती है 19 ratio 9 वाली और जो viewing angles है वो काफी अची है और जो colors है वो natural आपको दिखाये दे जाते हैं तो एक perfect entertainment device की रूप में आप इसको यहाँ यूज कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं यहाँ पर phone के fingerprint scanner की fingerprint scanner जो है वो काफी एक जरूरी चीज है वो इसमें आपको मिल जाता है phone बंध है मैंने यहाँ टैप किया और यह यह वो unlock हो गया इसके लगा अगर बात करते हैं यहाँ पर face unlock की तो वो यहाँ पर वैसे ही बहुत जबर्दस्त है आप दबाईए बटन और यह वो खुल जाता है तो face unlock security option आपको यहाँ पर मिल जाते हैं screen जो और यह light weight है अगर आप बात करते हैं experience की RAM management की तो 8GB की RAM more than sufficient है अगर आप 18,000 रुपे के अंदर एक ऐसा phone देख रहे हैं कि बढ़िया processor यहनि कि snapdragon के 660 के साथ में 8GB की RAM और 108GB की internal storage और triple card अगर आप SD card लगाना है तो लगा लेना tension की बात नहीं है वो भी लग जाएगा यहाँ पर साथी साथ इसमें आपको जो डूल 4G वोल्टी का भी support मिल जाता है तो इन सब चीजों के साथ में Realme 2 Pro 20,000 रुपे से अंदर की कीमत में या 15,000 रुपे से कम की कीमत में भी जो एक बहुत बड़ा killer phone बोल सकते हैं जिस तरह से Realme 1 था और अब आगया है Realme 2 Pro तो यह यहाँ पर फूरा phone है मुझे बताएगा कि आपको कैसा लगा Realme 2 Pro और बताएगा कि यह वाला phone कौन कौन से phones को kill करने वाला है जी हाँ क्या आपको लगता है कि Boco का F1 जो 21,000 रुपे का आता है वो यहाँ पर kill हो जाएगा 8GB to 8GB के race के अंदर प्रोइसर जो हो जादा हाई आई फाई नहीं है मतलब 845 और 6GB को जादा अंतर नहीं है बहुत चमतकारी फरक नहीं आएगा लेकिन हाँ चीज जो है वो यहाँ पर बता दी है मैंने आपको तुपास आज की इस वीडियो में इतना ही मुझे अमीद है कि आपको वीडियो जो हो पसंद आया होगा जोरो से वीडियो को लाइक कर देजिए के शायर कर देए चैनल को सब्स्राइब कर रखेगा ताकि कुछ ना कुछ सब्राइज आपके लिए Realme2 Pro का लाकर देश सके हम हमारे चैनल के ऊपर ठीके जी आबने रही है और बोलते रही है फार्माता की चैनल